जै गुरुजी, शुक्राना गुरुजी, सारी संगत को जै गुरुजी, ओम नमस शिवाई, शिवजी सदा सहाई, ओम नमस शिवाई, गुरुजी सदा सहाई, शिव पुरान, श्री रोद्र सहिता, तृत्ते खंड का बार्वा अध्याई, पार्वती की सेवा में रखने के ल ब्रहमा जी बोले हे मुनिनारद तत पश्चात हिमाले अपनी पुत्री पार्वती को साथ लेकर शिवजी के पास गए वहाँ जाकर उन्होंने योग साधना में डूबे त्रिलो की नाथ भगवान शिप को दोनों हाथ जोड़कर नमस्कार किया तता इस प्रकार प्रातना करने लगे भगवन मेरी पुत्री पार्वती आपकी सेवा करने की बहुत उत्सुख है इसलिए आपकी अरादना करने के लिए मैं इसे अपने साथ यहां लाया हूँ हे प्रबु यह अपनी दो सक्खियों के साथ आपकी सेवा में रहेगी आप मुझ पर क्रिपा करके इसे अपनी सेवा का अफसर प्रदान करिए तब भगबान शिव ने उस परम सुंदरी हिमाले कन्या पारवती को देखकर अपनी आखे बंद कर ली और पुना परम भ्रम के स्वरूप का ध्यान करने में नी मगन हो गए उस समय सर्विश्वर एवं सर्व व्यापी शिव जी तपस्या करने लगे यह देखकर हिमाले इस सोच में डूप गए कि बगबान शंकर उनकी तपस्या सुईकार करेंगे या नहीं तब एक बार पुना हिमाले ने दोनों हाथ जोड़ कर शिव जी के चर्णों में प्रणाम किया और बोले हे देवादी देव महादेव हे बोले नात शिव शंकर मैं दोनों हाथ जोड़े आपकी शरन में आया हूँ कृपया आखे खोल कर मेरी ओर देखिए भगवन आप सभी विपत्तियों को दूर करते हैं हे भग्त वत्सर मैं रोज अपनी पुत्री के साथ आपके दर्शनों के लिए यहां आऊंगा कृपया मुझे आग्या प्रदान कीजे हिमाले के वचनों को सुनकर त्रिलो की नाथ भगवान शिव ने अपने नेत्र खोल दिये और बोले हे गिरी राज हिमाले आप अपनी कन्या को घर पर ही छोड़कर मेरे दर्शनों को आ सकते हैं नहीं तो आपको मेरा भी दर्शन नहीं होगा महेश्वर की ऐसी बात सुनकर हिमाले ने अपना मस्तक जुका दिया और शिव जी से बोले हे प्रबू हे महादेट जी रिप्या यह बताईए कि मैं अपनी पुत्री के साथ आपके दर्शनों के लिए क्यों नहीं आ सकता क्या मेरी पुत्री आपकी सेवा के योगे नहीं है फिर इसे लेकर आने का कारण मुझे समझ में नहीं आता हिमाले की बात सुनकर शिव जी हसने लगे और बोले हे गिरी राज आपकी पुत्री सुन्दर, चंद्रमुखी और अनेक शुब लक्षनों से समपन है इसलिए आपको इसे मेरे पास नहीं लाना चाहिए क्योंकि विद्वानों ने नारी को माया रूपीनी कहा है युफ्तियां ही तपस्वियों की तपस्या में विग्न डालती है मैं योगी हूँ, सदेव तपस्या में लीन रहता हूँ और माया मोव से दूर रहता हूँ इसलिए मुझे स्त्री से दूर ही रहना चाहिए हे हिमाले, आप धर्म के ग्यानी और वेदो की रीतियां जानते हैं स्त्री की निकट्टा से मन में विश्यवासना उत्पन हो जाती है और वेराग्य नश्ट हो जाता है जिससे तपस्वी और योगी का ध्यान नश्ट हो जाता है इसलिए तपस्वी को स्त्रीयों का साथ नहीं करना चाहिए इस प्रकार कहकर बगवान शिफ चुप हो गए हिमाले शिफ जी के ऐसे वशनों को सुनकर चकित और व्याकुल हो गए उन्हें चुप देखकर पार्वती देवी असमंजस में पड़ गई संगत जी यहीं पर शिफ पुरान श्रीरोद्र साहिता तृत्ते खंड का बार्वा अध्याय समाप्त होता है जै गुरुजी शुक्राना गुरुजी